अस्सलाम अलेकुम students of 9 class पेज नमबर 9 पे आज हमने 1.2 exercise का question number 5 करना है find the transpose of each of the following matrices यहाँ पे हमें matrices given है और हमने इनका transpose find करना है अपनी copies पे solve करते हुए आप सबसे पहले exercise और question लिखने के बाद A matrix लिखोगे इसमें हमें given है only one column हमने A के उपर T लिखना है T for transpose A transpose is equal to इस पूरे matrix पे भी T लिखा हमने transpose की definition पड़ी थी कि rows को columns में और columns को rows में change कर देने को transpose कहते हैं इसलिए इस एक column को change करके हमने एक पूरी row बना दी यही A transpose का answer है next हमें matrix given है B 5,1,6 इसमें सिरफ एक ही row है B के उपर T लिखेंगे और पूरे matrix पे भी इसको transpose में change करते हुए एक row है हम एक column बना देंगे B transpose is equal to 5,1,6 C matrix में हमें given है तीन rows और दो columns हमने इन तीन rows को तीन columns में change कर देना है C transpose is equal to इसके उपर T लिखा 1,2 जो पहली row है उसका पहला column 1,2 बना लिया 2,1 है 2,1 दूसरा column बन गया 3 and 0 लास्ट वाली row है 3 और 0 को भी तीसरा हमने column बना लिया C transpose is equal to 3 columns अब इसमें बन गए और 2 rows बन गए D transpose करते हुए हमें D एक square matrix given है जिसमें 2 rows और 2 columns है जब भी आपको कोई square matrix given हो और उसका transpose find करना हो तो आपने याद रखना है इसकी सिरफ second diagonal की entries को change कर देने से ही D transpose बन जाएगा 2, 3 इसका पहली जो row है उसको अगर column में change करें तो 2, 3 रहेगा 0, 5 दूसरी row है इसका column 0, 5 बना तो आप अगर इसमें गोर करें तो सिरफ 3 और 0 की ही place change हुई है बाकी 2 और 5 वही है तो square matrix का transpose लेते हुए सिरफ इन दोनों entries के जगा बदल देने से भी D transpose बन गया E भी हमें एक square matrix given है जिसमें 2, 3 पहली row की entries है और minus 4, 5 दूसरी row है E transpose E के उपर T लिखा matrix के उपर भी इसमें भी हमने just 3 और minus 4 की जगा change की तो पहला column 2, 3 और दूसरा column minus 4 and 5 बन गया और ये पूरा E transpose हमारे पास आ गया F में भी हमें given है दो rows दो column 1, 2 पहली row है 3, 4 दूसरी row है इसमें भी सिरफ 2 और 3 की जगा change करने से हमारे पास दो rows और दो column बन गए ये हमारे तमाम matrices के transpose हमने find कर लिए Next हमें question number 6 given है verify करना है हमने उसमें A transpose whole transpose is equal to A यानि A matrix का अगर दो दफा transpose लिया जाए तो वो A के equal ही बन जाता है इस question को solve करते हुए भी हमने इसका first part लिखा A transpose whole transpose is equal to A solution में हमने A matrix लिखा जो हमें given है 1, 2 इसकी पहली row है 0, 1 दूसरी row है हमने A transpose निकाला matrix के उपर भी T लिखेंगे तो ये हमारे पास आ गया सिरफ 2 और 0 की जगा change करने से 1, 0, 2, 1 दुबारा से अगर हम इसका transpose लें A transpose bracket लगा कर again उपर T लिखा matrix पे भी और इस matrix का दुबारा से transpose लेने की वज़ा से 2 और 0 की दुबारा जगा change हुई 1, 2 पहली row, 0, 1 दूसरी row बन गई और अगर हम इसके गोर करें तो ये दुबारा से हमारे पास A matrix ही हासिल हो गया 9th class is question का second part इसी तरह B transpose whole transpose is equal to B आप हुद करेंगे इन्शाला आगे हम कल काम करेंगे Okay students, Allah हाफिज